नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों HSSC CET भर्ती से संबंधित एक और नई खबर आई है और आपके सिलेबस से संबंधित ये खबर है। तो यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो साथी इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं क्या नई खबर आई है। देखो यहाँ पे क्या है, सीईटी के लिए तय होंगे मापदंड, इसी माह अधिसूचना जारी की संभावना। पंद्रह दिन पहले खाली पदों का ब्यौरा भी देगा आयोग। यानी कि आपका जो एग्ज़ाम, आपकी एग्ज़ाम डेट आएगी उससे पंद्रह दिन पहले ये भी बताया जाएगा कि किस डिपार्टमेंट में और किस पद पे कितनी कितनी पोस्टें खाली है, ये भी डाटा मिलेगा। और बहुत जल्दी मापदंड है वो भी जो है उसकी भी अधिसूचना जारी की जाएगी। साइट पे एक बाकायदा नोटिस डाला जाएगा, ऐसा इसमें बताया गया, आप पढ़ सकते हैं पूरा। हरियाणा सरकार संयुक्त पात्रता परीक्षा सीईटी के लिए मापदंड तय करने जा रही है। इस पर तेज़ी से काम चल रहा है। संभावना है कि इसी माह अधिसूचना जारी हो सकती है। इसके बाद ही सीईटी को लेकर सभी तरह की शंकाएं दूर हो सकेगी। नौकरियों के लिए हरियाणा सरकार पहले ही आर्थिक सामाजिक आधारों के नंबरों को आधा कर चुकी है। ये सब चीज़ें आपको पता है, जो पाँच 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 की ढाई ढाई नंबर कर दिए हैं, ये सब चीज़ें बताई गई है। बाकी आप डिटेल से पढ़ सकते हैं। और टोटल फॉर्म है वो अब तक आठ पॉइंट नौ लाख फॉर्म भरे गए हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।